कोबिड मरीजों को आक्सिजन की कमी ना हो इसके लिए अब लोग मदद के लिए आगे आ रहे हैं हमीरपुर में प्रदेश बाहर काउंसल की सदस्ते रोही शर्मा ने भी मुख्य चिकिस्ता अधिकारी को 26 आक्सिजन सिलेंडरों को रिफल करवा कर दिया है ताकि कोबिड मरी मरीजों को आक्सिजन की जुरूरत पढ़ने पर समश्या पेश ना है वही मुख्य चिकत साथकारी डॉक्टर आर के अगनहोत्री ने भी कोबिड मरीजों की मदद करने के लिए बाकी लोगों से भी आगे आने के लिए आहवान किया है वही प्रदेश वार काउंसल के सदस् आज के समय में कोबिड महमारी बहुत बढ़ गई है और कोबिड मरीजों को आक्सिजन की कमी ना हो इसके लिए 26 आक्सिजन स्लेंडरों को रिफिल करवा कर CMO हमीरपुर को सौंपा है उन्होंने कहा कि अगर जूरत पड़ी तो और भी आक्सिजन स्लेंडर स्वास्ते वभा आक्सिजन के उनको रिफिल कराने करा जा सकता है उसके मदर चलते हुए उन्होंने हमें 26 स्लेंडर 28 तरीकों हैंड़ोर किये थे जिसको हमने ट्रांसपोर्ट के माध्यम से यहां से लिफ्ट करा करके विगरेट प्लाइन में पिछवाया था आज वो स्लेंडर हमें रसीव ह हो गया है और आज सुभे ही दस वजे गाड़ी आई है हमने स्लेंडर कर दी है जो आप यहां पर टेलिविजन पर इस चैनल पर देख रहे हैं यह आज हम आए दिन देखते हैं कि आक्सिन की किलत जो है हर जगा हो रही है और इस महामारी में यह मुझे लगता है कि कोई से कदम समाज के लिए बढ़ाया है गांधी चौंपर एक हमारे योगा कॉंग्रस के साती है मौंटी संदू जी उन्होंने मुझे वहां पर बुलाया है कि बला जोनेशन कैप में वहां भी जाना है जहां तक आगे की रननिती की बात है आने वाले समय में जहां जहां जैसे कामना करता हूं और मैं चाहता हूं कि वो जल्द अपने परिवार में सकुषल अस्वस्त जल्दी हों और मैं ये कहना चाहूंगा कि मैंने इससे पहले भी एक टेलिवीजिन चैनल के मादिम से कहा था कि मुख्यमंत्री जी यहां पर दो कफते पहले आये थे मैंने उस वक्त कहा था कि जो यहां के नेत्यत्व है उनको यहां के लीडर्शिप को इकठे हो करके मानने मुख्यमंत्र जी को यहां की जो दशा है उसके बारे में बताना चाहिए यहां कितने सेंडर वेकेंट हैं कितने सेंडर मगाया जा सकते हैं इसके बारे में सारा उनको अबगत कराया तो वो एक उसमें contribute करेगा यहां साधी और वेदिक कॉलेज में हॉस्पिटल में एक सेंटर है कोविड का एनाइटी में कोविड का सेंटर है तो मैं चाहता हूँ कि इसके इलावा जितने भी ग्राइविट हॉस्पिटल है वो भी वोलेंटरली आ गया है और वो भी अपना एक लोचना से काम नहीं चलता क्ता यह सिर्फ यह समय है जहां आपर हम सभी को कठेया करके समाज के प्रति अपनी जमेबारी समनी चाहिए और कंट्रिबूट करना चाहिए वहीं मुख्य चिकत्सा अधिकारी डॉक्टर आर के गनुत्रि ने बताये कि बार काउंसल के सदस्य द्वारा 26 आक्सिन स्लेंडर रिफिल करवा कर दिये गए हैं उन्होंने अवहार व्यक्त करते हुए कहा कि इससे मरीजों को राहत मिलेगी उन्होंने बाकी लोगों से भी को जो है वो सहाइता करने चाथ है किसी रूप में तो हमने इनसे यही रुकस्त किया कि आप अगर करना चाहते है तो जो हमारे पाप सेंडर है उक्षिजन के उनकी फिलिंग करा दे और इस तरह से इन्होंने फिर हमारे जो थे ग्यारा जो है वो डी टाइप के बड़े सिले करेंगे वो कोबिट पेशेंट के लिए एमरेंसी में यूज किये जाएंगे अलांकि हमारे पास ऑक्षिजन स्लेंडर हैं मानने यह मैं जो हमारे एंपी हैं राग ठाकुर जी पनिश्ट ऑस्टेट पर फारने उनना नहीं दिये हैं और हमारे पास मेडिकल कॉलेजी में हैं ल इनका शुक्रियादा करता हूं और अपील भी करता हूं जन्दमान से कि आप सभी लोग समाज एक कार्या होता है सबकी सेवा, मरीजों की सेवा करना हमारा सबका काम है आपको बता दे कि दो दिन पहले ही केंद्री राज्य वितमंत्री अनुराग सिंग ठाकुर ने भी स्वास्ति विवाग हमिरपुर को 50 ऑक्सिजन स्लेंडर विजवाए हैं और अब कोबिड मरीजों की मदद के लिए बाकी लोगों की दोरा भी मदद के हाथ बढ़ाए जा रहे हैं जिससे कोबिड मरीजों को अगामी दिनों में राहत मिलेगी